अब नेक्स्ट आता है हमारा सॉल्युबिलिटी इन वाटर। अब वाटर के अंदर सॉल्युबिलिटी कैसी रहती है? Some substances get dissolved in water and are known as soluble substance. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो पानी के अंदर डिजॉल्व हो जाती है और हम उनको सॉल्यूबल सब्सटेंस बोलते हैं। For example salt, sugar, honey etcetera can dissolve in water. अब जैसे कि हम एग्जांपल है, इसके अंदर सॉल्ट होता है, शुगर होता है, हनी होता है, ये सारे हमारे वाटर के अंदर डिजॉल्व कर सकते हैं। Solubility of solids in water. अब वाटर के अंदर हम सॉलिड्स की सॉल्युबिलिटी देखते हैं। Some solid substances like salt और sugar when added to a glass of water disappear after some time because they are soluble in water. अब जैसे कि हम इसके अंदर देखते हैं, हमने कभी चीनी या जो नमक होता है हम उसको ले और हम उसको पानी में मिला दें तो हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद वो उसके अंदर डिज़ोल्व हो जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो सॉल्यूबल होते हैं पानी के अंदर। Some substances do not dissolve in water. कुछ चीज़ें जो होती हैं वो पानी के अंदर डिज़ोल्व नहीं हो सकती हैं। And are called insoluble substances, और उनको हम क्या बोलते हैं? इनसॉल्यूबल सब्सटेंस। इनसॉल्यूबल यानी कि जो उसके अंदर सॉल्यूबल नहीं हो सकते हैं, पानी के अंदर डिजॉल्व नहीं हो सकते हैं। Salt, sand and chalk powder are insoluble in water. अब जैसे कि हम सैंड यानी कि कोई मिट्टी या रेत ले और उसको पानी में मिलाए तो कभी मिलता नहीं है, वो होता है हमारा insoluble water. Solubility of liquids in water. अब लिक्विड्स की सॉल्युबिलिटी देखते हैं हम पानी के अंदर। Some liquids like glycerine and honey can easily mix with water. अब जैसे कि ग्लिसरीन होता है या हनी होता है वो पानी के अंदर बहुत ईजिली मिक्स हो जाता है। They are called miscible liquids. उनको हम क्या बोलते हैं? Miscible liquids. Some liquids like oil do not get mix in the mix with water. अब जैसे कि हम ऑयल देखेंगे, कभी हम ऑयल को पानी के अंदर डिजोल्व करेंगे तो पर वो डिजोल्व नहीं होगा, वो उसके ऊपर तैरता रहेगा। तो इसका मतलब कि वो इमिसिबल लिक्विड है। They are called immiscible liquid. Solubility of gases in water. अब हम गैस की सॉल्युबिलिटी देखेंगे वाटर के अंदर। Gases like oxygen, nitrogen, ammonia and carbon dioxide can dissolve in water. अब जैसे कि हमारी गैसेस होती हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, अमोनिया, ये सारी वाटर के अंदर डिजॉल्व हो सकती हैं। When we open an aerated drink gas bubbles come out. अब जैसे कि एरिएटेड ड्रिंक यानी कि जिसके अंदर से गैस निकलती है, सपोज कोई कोका कोला की बॉटल या कोई पेप्सी की बॉटल हम उसे ले और ओपन करें तो उसमें से थोड़ी थोड़ी गैस बबल्स निकलने लगते हैं, या जब हम उसे बहुत ज़्यादा तेज़ से शेक करके भी ओपन करें तब भी उसमें से बहुत सारे बबल्स निकलते हैं। They are nothing but carbon dioxide which is dissolve in the water. वो क्या है? वो और कुछ नहीं है, वो का, वही कार्बन डाइऑक्साइड है जो पानी के अंदर डिजॉल्व होती है। Similarly aquatic animals like fish breathe in oxygen dissolve in water. इसी तरीके से जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं जैसे कि हमारे फिश होते हैं, वो हमारा डिजॉल्व ऑक्सीजन जो है वाटर के अंदर उससे ब्रीथ करते हैं। नेक्स्ट आता है फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस।